इस लेक्चर में हम एफिड्रा में रिप्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे। इस दौरान सबसे पहले हम मेल कोन के बारे में स्टडी करेंगे। तो most species of Ephedra strictly dioecious, though occasionally bisporangiate cones may occur in some species. यानी कि एफिड्रा की लगभग सभी जातियां डायोशियस या एक लिंगाश्रयी है, यानी इसमें नर व मादा जननांग यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स अलग-अलग प्लांट्स पर विकसित होते हैं। अपवाद स्वरूप इसमें मोनोइशियस प्लांट्स भी मिलते हैं। Cones occur in group at the nodes. Ephedra में जो कोन बनते हैं वे समूह में बनते हैं और ब्रांचेस की नोड्स पर पहुंच, नोड्स पर बनते हैं, यानी पर्व संधि जहां पर होती है वहां पर इसमें कोन विकसित होते हैं। Unlike other living gymnosperm, in Ephedra both male and female strobili are compound, that is the cone axis bear pairs of bract which subtend either microsporangiate or ovulate shoots. Ephedra में मेल और फीमेल कोन कंपाउंड होते हैं, यानी उस कोन की जो कोन एक्सिस होती है उसके दोनों ओर ब्रैक्ट पेयर में या युग्म में पाए जाते हैं। तो मेल कोन या स्ट्रोबिलस को हम डिटेल स्टडी करते हैं इन डायग्राम्स के माध्यम से। तो जैसे कि हमने पीछे भी बात की है कि मेल कोन ब्रांचेस की पर्व संधि या नोड पर जो शल्क पत्र या स्केल लीव्स उपस्थित होते हैं उनके कक्ष में विकसित होते हैं और ये ग्रुप में पाए जाते हैं। इस स्थिति को डायग्राम ए में देखा जा सकता है, जहां पर एक नोड है और इस नोड पर मेल कोन समूह में पाए जा रहे हैं। प्रत्येक मेल कोन अपनी शल्क पत्र या स्केल लीव के एक्सिल में या कक्ष में पाए जाते हैं। प्रत्येक मेल कोन में केंद्रीय एक्सिस जो होती है, सेंट्रल एक्सिस पर सहपत्र के ऑपोजिट डिक्यूसेट युग्म पाए जाते हैं, पेयर पाए जाते हैं, जो कि संख्या में दो से लेकर दस तक होते हैं। इस चीज को हम डायग्राम सी में देख सकते हैं।
डायग्राम सी मेल स्ट्रोबिलस या मेल कोन का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखा रहा है। इसमें एक कोन एक्सिस पाई जा रही है। इस कोन एक्सिस के दोनों ओर सम्मुख क्रॉसित या ऑपोजिट डेक्यूसेट अरेंजमेंट में ब्रैक्ट पाए जाते हैं। आपको यहाँ पर इसमें नीचे की तरफ कुछ स्टेराइल ब्रैक्ट होते हैं, लेकिन बाद के जो भी ब्रैक्ट होते हैं उनमें माइक्रो स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। तो कोन एक्सिस के दोनों ओर इसमें पेयर में सहपत्र या इंग्लिश में जिनको ब्रैक्ट कहते हैं ये पाए जाते हैं। जैसे पहला ये पेयर है आपको दिखाया जा रहा है और ये दूसरा पेयर है। प्रत्येक जो फर्टाइल ब्रैक्ट होता है उसके कक्ष में एक मेल शूट या माइक्रोस्पोरेंजियल शूट या मेल फ्लावर पाया जाता है और ये जो मेल फ्लावर या माइक्रोस्पोरेंजियल शूट्स जो होते हैं इनके आधार पर इनके आधार पर जो सहपत्र उपस्थित होते हैं उनको ब्रैक्टियोल कहते हैं या पेरियांथ भी कहते हैं। तो डी डायग्राम जो है उसमें एक मेल फ्लावर को दिखाया जा रहा है। जैसे कि हमने बात की, एक मेल फ्लावर में उसके आधार पर पेरियांथ या ब्रैक्टियोल पाए जाते हैं जो कि दो होते हैं संख्या में और नीचे से आपस में जुड़े हुए होते हैं। उसके बाद में एक स्टाक होती है और उस स्टाक के ऊपर इसमें एंथर पाए जाते हैं। ये एंथर या माइक्रोस्पोरेंजिया संख्या में आठ से लेकर बारह तक होती है और ये माइक्रोस्पोरेंजियोफोर के शीर्ष पर पाए जाते हैं। स्टाक को माइक्रोस्पोरेंजियोफोर भी कहते हैं। नेक्स्ट डायग्राम यानी ई डायग्राम में माइक्रोस्पोरेंजियम का एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखाया जा रहा है जिसमें स्टाक और स्टाक के ऊपर इसमें माइक्रोस्पोरेंजिया दिखाई जा रही है, जिसके बाहर वॉल लेयर होगी। इस वॉल लेयर की सबसे भीतर की जो परत होती है उसको टैपिटम कहते हैं और उसके भीतर माइक्रोस्पोर्स पाए जाते हैं।
The male flower has a short stalk called microsporangiate or antherophore with 2 to 8 microsporangia at its tip. तो ये बात हमने आ, कर ली है। इसके अलावा हमने पेरियांथ के बारे में भी जाना है कि पेरियांथ क्या होते हैं। माइक्रोस्पोरेंजियोफोर स्टॉक के आधार पर जो सहपत्र जैसी संरचना पाई जाती है उसको ब्रैक्टियोल या पेरियांथ कहते हैं और ये पेरियांथ इसके आधार पर जुड़े हुए होते हैं। इस स्लाइड में हम माइक्रोस्पोरेंजियम के डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम ए डायग्राम से अगर शुरू करें तो माइक्रोस्पोरेंजियोफोर जो है वह मेल कोन के जो फर्टाइल ब्रैक्ट होते हैं उनके अक्ष में डेवलप होते हैं। ये एक लोब के रूप में विकसित होते हैं और प्रत्येक लोब जो है एक माइक्रोस्पोरेंजियम या एंथर लोब को प्रदर्शित करती है। तो ए डायग्राम में जहाँ पर इसमें पाली या लोब का बनना शुरू हो गया है, बी डायग्राम में जो लोब्स की हाइपोडर्मल सेल्स होती हैं उनको आर्किस्पोरियल इनिशियल्स कहते हैं और ये सेल्स ही बाद में आगे माइक्रोस्पोरेंजिया का निर्माण करती है। तो पहले तो ये आर्किस्पोरियल इनिशियल्स एक आ, लगातार एक समूह के रूप में होती है और बाद में इनके बीच में कुछ स्टेराइल सेल्स बन जाती है। यानी स्टेराइल सेल्स की एक प्लेट के द्वारा इन आर्किस्पोरियल इनिशियल्स को दो भागों में बांट दिया जाता है। उसके बाद में बीजाणुधानी का परिवर्तन हम कहेंगे यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है। यूस्पोरेंजिएट का अर्थ है कि बीजाणुधानी के परिवर्धन में एक से अधिक कोशिकाएँ भाग लेती हैं। इन आर्किस्पोरियल सेल्स के ग्रुप में एक पेरिक्लिनल डिवीजन होता है, जिससे बाहर की तरफ वॉल सेल या प्राइमरी वॉल सेल और भीतर की तरफ प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स बनती है।
प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स में दो पेरिक्लिनल डिवीजन होता है, जिससे एक मिडल वॉल और एक टैपिटल लेयर बन जाती है, और जो प्राइमरी वॉल सेल बनी हुई होती है उसे एपिडर्मिस बनता है। यानी कि यहाँ पर हमें ध्यान रखने योग्य ये बात है कि इसमें प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल्स के द्वारा मिडल वॉल लेयर और टेपिटल लेयर बनती है और प्राइमरी वॉल लेयर के द्वारा एपिडर्मिस बनती है। बाद में जो स्पोरोजिनस सेल्स होती है उनमें डिफरेंट डिफरेंट प्लेन पर डिवीजन होते हैं और उससे बहुत सारी बीजाणु मातृ कोशिकाएं बन जाती है, जिन्हें स्पोर मदर सेल कहते हैं। यानी स्पोर मदर सेल का डिफरेंशिएशन स्पोरोजिनस टिश्यू से होता है। उसके बाद में प्राइमरी स्पोर मदर सेल में हैप्लोइड, हैप्लोइड, अ, माइक्रोस्पोर बनते हैं और ये haploid microspore in spore mother cell में मियोसिस डिवीजन होने से बनते हैं। एफ डायग्राम में आप देख रहे हैं, स्पष्ट रूप से आप देख रहे हैं बाहर की तरफ एपिडर्मिस, उसके बाद में मिडल लेयर और सबसे भीतर की टैपिटम। ये टैपिटम लेयर इनके पोषण देने में काम आती है, माइक्रोस्पोर्स को पोषण देने में काम आती है। एफ डायग्राम में आपको माइक्रोस्पोर मदर सेल दिखाई दे रही है, जिनका कि डिवीजन स्टार्ट हो चुका है। इन माइक्रोस्पोर मदर सेल में अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस होता है और उससे चार हैप्लोइड माइक्रोस्पोर बनते हैं और ये माइक्रोस्पोर कुछ ओवल प्रकार के होते हैं और इनमें जो है रिजेस पाई जाती है। माइक्रोस्पोर जो है इनके ओवल होने के साथ में इनमें ऊपर की तरफ पैरेलल रिजेस पाई जाती हैं। तो इस तरह से हमने एफिड्रा में मेल कोन और डेवलपमेंट ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम के बारे में विस्तार से जाना है।